जै महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आसा करता हूँ, भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे दोस्तों, सबसे पहले तो मैं उन लोगों की संका का समधान करना चाहता हूँ जो कुछ एक लोग हैं, जो ये प्रस्ण करते हैं कि कई सारे नंबर्स क्यों हैं तो मैं बार बार बताता हूँ, जो regular मेरी चैनल को देखते हैं, उन्हें मालूम होगा कि हर नंबर, जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ, तो उसमें जब भी मैं किसी नंबर का उल्ले करता हूँ तो मैं बता देता हूँ कि ये नंबर क्यों जरूरी है और जो सारे ही नंबर जुड़ते हैं, उन सारे ही नंबर को जोड़ने के बाद में जो नंबर बनता है, वो क्या बनता है, वो क्यों जरूरी है पहली बात दूसरी बात कि मैं एक ही उपाय बताता हूँ इन उपायों को करने वाले यदि चार भिन भिन अलग लोग होते हैं तो चारो ही लोगों में उसका परिणाम अलग-अलग देखने को मिलता है इसका कारण क्या होता है कि उस व्यक्ति की जिस व्यक्ति ने उस उपाय को किया है, कितनी स्रद्धा के साथ क्या है, कितना उस उपाय को समझा है और अपने भीतर उस उपाय को उतारा है और कितने दिनों तक उस उपाय को वो फोलो करता है अपने विचारों के साथ में इस पर ही उसके परिणाम का निर्भर होता है तो जो कोई भी नंबर आपको सबसे ज़्यादा अपना सा लगे जिसमें आपको सबसे ज़्यादा भरोसा बेठे जिसको आप सबसे ज़्यादा समय तक कर सके उसमें आपको बहुती बहतरीन result देखने को मिलेगा अन्यता हो सकता है थोड़ा मध्यम या कम result देखने को मिले तो कहने का दात परी क्या है कि हर नंबर की अपनी विशेष्ता है और उन नंबर्स के योगों की भी अपनी एक विशेष्ता होती है कुछ numbers जैसे आपने यदि कुंडली में देखा होगा किसी की कुंडली यदि देखी होगी तो वो कुंडली में भी numbers होते हैं जो ग्रह के होते हैं वो अगर क्योई number एक दूसरे के साथ में आ जाते हैं तो उसी में उनका भला या बुरा होने लग जाता है और जब गोचर में उन ग्रहों की इस्थिती बदल जाती है तो उसी व्यक्ति का उनी ग्रहों के दौरा सुब परिणाम देखने को मिलने लगता है तो ऐसा ही होता है कि जब हम किसी numbers का use करते हैं तो उस समय आपके मूलान के साथ में उस number का लेंदेन कैसा चल रहा है इस तरह से उसका असर आपको भिन भिन देखने को मिलता है ठीक है तो ऐसा ही एक मैं आज आपको number बताने वाला हूँ और इस number से भी आप अपने मंचाहे परिणाम को प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि ये जो number है पांच का अंग है मैं पांच का अंग हमेसे आपको बताता हूँ कि बुद्धवार के दिन पांच के अंग का प्रयोक करें क्योंकि जो कामकाज में प्रगती के लिए जो ग्रह आप पे प्रभावित करता है वो है बुद्ध और बुद्ध का जो अंग है वो पांच का अंग है अब बुद्ध का जो वार है वो बुद्धवार है तो बुद्धवार के दिन यदि आप पांच के अंग को हरे रंग से कहीं पर इस्तेमाल करते हैं नॉर्मली भी यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके कामकाज में वृद्धी होने की प्रबल आसंकाएं बढ़ जाती हैं, कि आपका कामकाज बढ़ने लग जाएगा, एक, दूसरा, जो पांच का अंक है, वो व्यक्ति की बुद्धी को प्रभावित करता है, तो जब आपकी बुद्धी को प्रभावित करेगा, वो अ आपका मजबूत होगा तो आपकी उसी तरीके से मजबूत होने लग जाएंगे तीसरा जो बुद्ध्ध ग्रह हें वह यूवग्र होने के ना लग देता है तो दिशिन काम में सफलता के लिए आपके अंदर पूरा उच्छा garant dalा में पुरी इन सबी चीजों के चलते यदि बुद्धवार के दिन पांच के अंक का व्यक्ति प्रयोग करता है। जैसा मैं बता रहा हूं देखिए इस चीज को अब इसी तरह से समझे इसको अपना लीजी अपने अंदर तक भीतर तक इस चीज को उतार लीजी के बुद्ध का मतलब क्या है। बुद्ध के ग्रह का जो आप अंक का उपियोग करते हैं तो इसके लक्षण क्या है। ये आपके सरीर में, आपके दिलो दिमाग में, आपके कामकाज में किस तरह से असर करने वाला है। इसको पूरी तरीके से समझ लें और अपने दिलों दिमाग में उतार लें। इसके बाद आप इसका प्रयोग करें। और फिर आप देखेंगे कि आपको 110% बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको इसका देखने का मिलेगा। ठीक है। तो दोस्तों यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचिंतम गृंतों में छुपे वे कई ऐसे गूड रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रिदान करते हैं। तो आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्स्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताएगे उपाई आप तक आसानी से और थेजी से पहुचेंगे। तो चले दोस्तों बताता हूँ आज के उपाई में आपको करना क्या है? पाँच के अंक को आपको किस तरह से आज उप्योग में लेना है? अंक वही है, पाँच का अंक है, लेकिन पाँच के अंक को जहां कई भी आप टेबल में, जहां ओफिस में आप बेखते हैं तो ओफ तो बेग में जो सबसे उपर जहां आपका एड्रस आपकी आइडेंटिटी रखने का जो बॉक्स होता है जो एक उसमें वो दिया होता है उसको आप चुन ले यदि आप कोई गाड़ी वहान वगरे चला रहे हैं तो जहां आप बैठते हैं उसके सामने की चीज़ को आप चु हैं और फिल करें के पांच का अंग अब आप से आज के दिन से आपको पांच गुना पावर देगा यानि जो आप काम करते हैं उसमें आपको पांच गुना यह अंग पावर देगा देखिए बहुत सारी चीज मैं कहूंगा सारी ही चीज आपके दिमाग पर निर्भर करती ह यदि आप मन से मक्कम हैं यदि आप मन से एकदम द्रण हैं तो फिर आपको कोई भी चीज हिला नहीं सकती है कोई भी चीज आपको डगा नहीं सकती है तो मन से संपुन रूप से आप इसको निर्धारित करें कि आज से पांच का अंक आपको पांच गुनी ताकत देगा आप अपने काम में पांच गुने जोस्ज़ हो जाएंगे दूसरी बाग जब आप इनका मल्टिप्लिकेशन करते हैं तो इसका जो आपको आंसर मिलता है वो 27 का मिलता है तो आपको लिखना है 5 इंटू 5 is equal to 25 अभी जो 25 है इसका जो आंक बनता है वो 7 का अंक बनता है और मैं कई बार बता चुका हूँ कि जो 7 का अंक होता है वो सूब आंक होता है जिस किसी भी वेक्ति के साथ में रहता है उसको सूबरता प्रदान करता है उसको लाप्रदान करता है तो आपको लिखना है 5 into 5 is equal to 25 इसको आप अपने टेबल पर लख रहे हैं कि आप इतनी ताकत से काम करेंगे कि आपका काम 5 गुना बढ़ जाएगा जिसका रिजल्ट आपको 25 गुना देखने को मिलेगा और आप देखेंगे कि यदि आप इसको पू प्रिकास और अपने जिवन में लापनुत होते रही है धन्यवाद